हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, हाईवे पर जाते हुए आपने नोटिस किया होगा कि डिफरेंट टाइप्स के व्हीकल्स पर डिफरेंट कलर्स की Number Plates लगी होती हैं। आप सोचते होंगे कि हमारी गाड़ी पर तो वाइट नंबर प्लेट है और ओला, ऊबर इन पर येलो कलर की नंबर प्लेट होती है। और कभी आप दिल्ली से गुजरे हों तो आपने नोटिस किया होगा कि कुछ गाड़ियों की नंबर प्लेट ब्लू कलर की होती है। पहले गाड़ियों पर होलोग्राम नहीं होता था, अब होता है। और ये नंबर इतना लंबा क्यों होता है, क्या कुछ इसमें स्पेशल होता है? तो ये सभी बातें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। आइए डिकोड करते हैं या समझते हैं इंडियन Number Plates के बारे में। फ्रेंड्स, पहले दो लेटर्स किसी भी नंबर प्लेट पर उसके स्टेट या रीजन के बारे में बताते हैं। मतलब है कि वो व्हीकल किस स्टेट या रीजन में रजिस्टर किया गया है। जैसे यूपी मतलब उत्तर प्रदेश, इसी तरह DL, KL, HR, MH etcetera. कोई गाड़ी अगर छत्तीसगढ़ रीजन को बिलोंग करती है तो उसके स्टार्टिंग में दो अल्फ़ाबेट्स होंगे सीजी। उसके बाद कुछ डिजिट्स होते हैं जिनसे पता चलता है उसके डिस्ट्रिक्ट के बारे में कि ये गाड़ी किस डिस्ट्रिक्ट्स में रजिस्टर है। थर्ड पार्ट में चार नंबर का एक सेट होता है, ये हर गाड़ी के लिए अलग-अलग होता है। इसके ऊपर एक होलोग्राम बना होता है जिस पर अशोक चक्र बना होता है, इसके नीचे आईएनडी लिखा होता है। चलिए अब समझते हैं डिफरेंट टाइप्स की Number Plates के बारे में। वाइट नंबर प्लेट जिस पर कि ब्लैक लेटर से लिखा जाता है, ये सबसे कॉमन टाइप की नंबर प्लेट है जो प्राइवेट गाड़ी ओनर्स को दी जाती है या जो कॉमर्शियल कार्स नहीं हैं उनको दी जाती है। इस तरह की गाड़ियाँ कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं की जा सकती, जैसे कि ट्रांसपोर्ट ले जा ले जाने के लिए या फिर पैसेंजर्स को इधर उधर ले जाने के लिए ये गाड़ियाँ यूज़ नहीं की जा सकती हैं। चलिए अब समझते हैं येलो नंबर प्लेट के बारे में जिस पर कि ब्लैक लेटर से लिखा जाता है, ब्लैक कलर से लिखा जाता है। ये कॉमर्शियल पर्पज़ की गाड़ियाँ होती हैं, इनको कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि टैक्सी, कैब या ट्रक वगैरह। येलो Number Plates वाली गाड़ियों का टैक्स स्ट्रक्चर भी अलग होता है वाइट नंबर प्लेट वाली गाड़ियों से। कॉमर्शियल कार ड्राइवर्स को जिनकी गाड़ियों पर येलो प्लेट होती है उनके पास कॉमर्शियल ड्राइविंग परमिट होना भी मैंडेटरी है। चलिए अब जानते हैं उन व्हीकल्स के बारे में जिन पर ब्लैक नंबर प्लेट लगी होती है और येलो कलर से लिखा होता है। ब्लैक Number Plates उन व्हीकल्स के लिए होती हैं जो रेंटल हों या सेल्फ ड्राइवन हों। ज़्यादातर ये बड़े-बड़े होटलों के मालिक यूज़ करते हैं। ये गाड़ियाँ कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ की जा सकती हैं और इनमें ये ज़रूरी नहीं है कि ड्राइवर के पास कॉमर्शियल ड्राइविंग परमिट हो। चलिए अब जानते हैं ग्रीन Number Plates के बारे में जिन पर कि वाइट कलर से लिखा जाता है। ये Number Plates केवल इलेक्ट्रिक कार्स के लिए होती है। एक्चुअली में तो ये अवेयरनेस रेज करने के लिए की गई है, जो ज़ीरो एमिशन ऑफ कार्बन वाली गाड़ियां हैं रोड्स पर चलती हैं उनके लिए। ये इलेक्ट्रिक बसेज और दूसरी इलेक्ट्रिक कॉमर्शियल व्हीकल्स के लिए है, जैसे कि महिंद्रा ई ट्वेंटी हो गया या टाटा टाइगर इलेक्ट्रिक हो गया। अभी इंडिया में ये कम है, पर नियर फ्यूचर में हमें इस तरह की गाड़ियाँ ज़्यादा देखने को मिलेंगी।
चलिए अब समझते हैं रेड Number Plates वाली गाड़ियों पर, जिन पर कि वाइट कलर से लिखा जाता है। ये नई गाड़ियों के लिए इशू किया जाता है। ये एक टेम्परेरी नंबर की तरह होता है, जब तक कि उन गाड़ियों का परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर इशू नहीं होता है आरटीओ से। टेम्परेरी नंबर वन मंथ तक ही वैलिड होता है और ज़्यादातर इंडिया के स्टेट्स में टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन नंबर वाली गाड़ियों का रोड्स पर चलाने का परमिशन नहीं होती है। मतलब बहुत सारे स्टेट्स में इसको इलीगल माना जाता है इन गाड़ियों को रोड्स पर चलाना। चलिए अब जानते हैं ब्लू Number Plates के बारे में, जिन पर वाइट कलर से लिखा होता है। नीले रंग की गाड़ी का इस्तेमाल विदेशी प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। इन गाड़ियों पर वाइट कलर से लिखा होता है। इन गाड़ियों पर स्टेट के कोड की जगह जिस कंट्री की ये गाड़ियाँ होती हैं, वहाँ का कोड लिखा होता है। विदेशी दूतावास या विदेशी राजनयिक इनका इस्तेमाल करते हैं। चलिए समझते हैं उन नंबर प्लेट वाली गाड़ियों पर जिन पर कि एक ऊपर की तरफ पॉइंट करता हुआ एरो बना होता है। इस तरह के नंबर वाली गाड़ियाँ मिलिट्री सर्विसेज के लिए यूज़ की जाती हैं, मतलब मिलिट्री पर्पज़ के लिए यूज़ की जाती हैं। मिलिट्री द्वारा ये व्हीकल्स यूज़ किए जाते हैं जिनमें ऊपर की तरफ पॉइंट करता हुआ एरो बना होता है और ये ministry of defence new Delhi में रजिस्टर होते हैं। ऐसे गाड़ियों की नंबर प्लेट में नंबर से पहले या तीसरे अंक के स्थान पर ऊपर की तरफ पॉइंट करता हुआ एरो बना होता है, जिसे ब्रॉड एरो कहते हैं। और एरो के बाद जो नंबर होता है उससे पता चलता है कि व्हीकल किस साल में परचेज किया गया है। उसके बाद उसका बेस कोड होता है और उसके बाद में नंबर से क्लास ऑफ the vehicle पता चलता है। चलिए अब समझते हैं कि HSRP या हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट क्या होता है। फ्रेंड्स, HSRP एक होलोग्राम स्टिकर है जिसमें वाहन के इंजन और चेसिस नंबर दर्ज होते हैं। इसे वाहन की नंबर प्लेट पर लगाया जाता है। सेंट्रल मोटर व्हीकल्स रूल्स 1989 के अकॉर्डिंग जो भी व्हीकल्स 1 अप्रैल 2019 के बाद रजिस्टर कराए गए हैं, उन सभी पर हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट होना मैंडेटरी है। ये पुराने व्हीकल्स पर भी एप्लीकेबल है जो पुरानी Number Plates के साथ रजिस्टर हुए हैं। हाई सिक्योरिटी Number Plates किसी भी वाहन को चोरी होने से बचाती है। ये वाहन की सुरक्षा के लिए डिज़ाइन किया गया है। इन्हें विशेष प्रकार से वाहन में फिक्स किया जाता है, फिट किया जाता है और ये Number Plates गवर्नमेंट के द्वारा इशू की जाती हैं। हाई सिक्योरिटी Number Plates एक स्टैंडर्ड है थ्रू आउट इंडिया। तो ये थी डिफरेंट टाइप्स के Number Plates के बारे में जानकारी। होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.